हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Technical Sandeep Guru चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे गणित के एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक रीजनिंग का, संख्यात्मक तर्क शक्ति। ओके दोस्तों, ये Numerical Reasoning क्वेश्चन जो आंसर जो आते हैं इसमें ट्रिक का काम होता है, ट्रिक से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो हम इस वीडियो में लेकर आए हैं Numerical Reasoning के कुछ क्वेश्चन जो एमपीटीओ प्रशिक्षण अधिकारी 2022 में एग्जाम होने वाले उसमें पूछे जाने के संभावना है और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों हम पीडीएफ फाइल में आ गए हैं और यहाँ देखेंगे Technical Sandeep Guru रीजनिंग। ओके दोस्तों, तो ये आपको हम एक से लेके कुछ क्वेश्चन लेकर आए हैं, एक से आठ नौ तक उस क्वेश्चन को हम सॉल्व कराएंगे और ये सारे क्वेश्चन ट्रिक से होंगे दोस्तों। ओके, प्रश्न नंबर पहला आपके सामने दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं, देख सकते हैं दोस्तों, चौदह पंद्रह चौबीस उनचास अंठानवे एक सौ उन्यासी और dash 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 question mark. Okay दोस्तों, ये कंटिन्यू जो वर्ड आ रहे हैं, अंक आ रहे हैं, इसको लिखता है और लास्ट में आपको डैश डैश यानी क्वेश्चन मार्क का साइन दे दिया और ये आपके पास चार ऑप्शन दे दिया। इस चार ऑप्शन में से एक आपका राइट राइट आंसर है। तो इस क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो ये ट्रिक से, ट्रिकी क्वेश्चन है, ट्रिक से ही इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो आप तो पहले इसको देखिए, चौदह और पंद्रह के बीच में अंतर कितना है, फिर पंद्रह और चौदह चौबीस के बीच में अंतर कितना है, फिर उनचास और चौबीस के उनचास और अंठानवे के बीच में अंतर कितना है, ये सब का अंतर बीच का देखते हैं। ओके दोस्तों, तो चौदह और पंद्रह के बीच में अंतर आपका एक का है और, और पंद्रह और चौबीस के बीच का अंतर आप देख सकते हैं, पंद्रह पाँच बीस, बीस चार चौबीस, नौ का अंतर है। ओके दोस्तों, और चौबीस और उनचास के बीच में कितने का अंतर है, तो आप यहाँ देख सकते हैं चौबीस दूनी अड़तालीस यानी पच्चीस का अंतर है। उसका उनचास और अंठानवे के बीच का अंतर कितना है, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं उनचास दूनी अंठानवे यानी उनचास का अंतर है। और फिर उन अंठानवे और एक सौ सेवेंटी नाइन यानी वन सेवेंटी नाइन के बीच का अंतर कितना है, तो इसको अंतर भी देख लेंगे, तो ये कितना का अंतर हो जाएगा, तो इसको अपन माइनस कर लेते हैं, one seventy nine minus ninety eight, तो वन का वन, सत्रह में से नौ गया तो आपका बच जाएगा आठ यानी इक्यासी। तो इस दोनों के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, इक्यासी। ओके दोस्तों, तो अंतर अपने को यहाँ समझ में आ गया कि एक का स्क्वायर क्या होता है, एक, एक को हम ऐसा लिख सकते हैं, फिर नौ को क्या लिख सकते हैं, तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं, फिर पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच का सॉरी पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, पच्चीस, पाँच का स्क्वायर लिख सकते हैं, उनचास को हम लिख सकते हैं सात का स्क्वायर, उनचास के बाद आप यहाँ आठ आ रहा है तो आठ, आठ यानी इक्यासी आ रहा है, तो यहाँ हम इक्यासी क्या लिख सकते हैं, नौ का स्क्वायर। ओके दोस्तों, तो यहाँ अंक देखेंगे सभी विषम संख्या आ रहे हैं, एक तीन पाँच सात नौ, अगला जो अंक आएगा वो ग्यारह आएगा और ग्यारह का स्क्वायर क्या होता है आप सबको मालूम होगा कि ग्यारह का स्क्वायर जो होता है एक सौ इक्कीस होगा। ओके दोस्तों, तो अब क्या होगा, यहाँ एक सौ सेवेंटी नाइन प्लस एक सौ इक्कीस दोनों को ऐड कर देंगे। दोनों को ऐड करने के बाद जो हमारा आएगा वही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यानी एक सौ इक्कीस में seventy nine, one seventy nine को जोड़ देंगे तो नौ और एक दस का शून्य हासिल एक, सात दो नौ, एक दस का शून्य हासिल एक, एक एक दो और दो एक हासिल तीन, यानी इसका जो आंसर हो जाएगा ये खाली स्थान में ये कितना हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। तो दोस्तों ऑप्शन में आप देख लीजिए कहाँ पे तीन सौ दिया हुआ है, तो आंसर दिया हुआ है, देख सकते हैं। ये क्वेश्चन आप समझ गए होंगे कैसे सॉल्व करना है। इन दोनों के बीच के अंतर को देख के चौदह पंद्रह का अंतर, पंद्रह चौबीस का अंतर, चौबीस उनचास का अंतर, उनचास अंठानवे का अंतर, अंठानवे एक सौ उन्यासी का अंतर और आगे का जो अंतर आएगा उसको देखते हुए आप इसका स्क्वायर निकालेंगे। जो अभाज्य अभाज्य संख्या बोल रहा हूँ, विषम संख्या है एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, ऐसे ही तेरह, लेकिन अपने को इतना दूर जाना नहीं है, ग्यारह तक ही करना है सॉल्व। और इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा तीन सौ, option number B is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, फिर प्रश्न नंबर दो आपके सामने दिया हुआ आप देख सकते हैं यहाँ पे दो सौ नौ, दो सौ पाँच, एक सौ छियानवे, एक सौ अस्सी और dash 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 question mark. Okay दोस्तों, तो ये जो कंटिन्यू वर्ड्स जा रहे हैं ये इसको देखना है आपको कितने कितने का अंतर आ रहा है। और उसके बाद इसमें आपको चार ऑप्शन दिए हुए, चारों ऑप्शन में से आपका एक ऑप्शन सही है, तो इसको आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो चलिए देखते हैं कि ये जो इस तरह का कंटिन्यूअस पहले बड़ा अक्षर है, अंक है, फिर छोटे अंक होने जा होते जा रहे हैं। ओके दोस्तों, तो आपको इसी तरह आपको इसको करना है। तो दो सौ नौ में से क्या मतलब चार माइनस किए हैं तो आपका दो सौ पाँच आ गया है। ओके, फिर दो सौ पाँच में कितना माइनस किए हैं या कम किया है, तो यहाँ देख सकते हैं पाँच और छः नौ आ गया। फिर छियानवे, एक सौ छियानवे में कितना कम किया तो एक सौ अस्सी आ गया। तो यहाँ आप देख सकते हैं अस्सी दस नब्बे नब्बे अच्छा छियानवे, यानी चार नौ सोलह। ओके, अगला अंतर कितने का आएगा तो आप यहाँ कर सकते हैं कितना का अंतर आएगा अस्सी में से। तो जब यहाँ पे दो का स्क्वायर, यहाँ तीन का स्क्वायर और यहाँ चार का स्क्वायर, तो अगला क्या आएगा आपको पाँच का स्क्वायर, यानी ये पच्चीस हो जाएगा और यहाँ पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, यानी एक सौ अस्सी में से आपको पच्चीस माइनस कर लेना है और जो आएगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो एक सौ अस्सी में से पच्चीस माइनस करेंगे तो दस में से पाँच गया पाँच और सात में से दो गया पाँच और एक का एक, यानी एक सौ पचपन आ जाएगा इसका राइट आंसर। तो आप option number A B C D में आप देख सकते हैं कि कौन एक सौ पचपन है। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आपका एक सौ पचपन है, यानी इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एक सौ पचपन हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो इस क्वेश्चन को अभी आप समझ गए होंगे कैसे करना था। ये अंतर आपको इसमें निकालना है और इसका स्क्वायर निकाल देना है। ओके दोस्तों, दो सौ नौ, दो सौ पाँच, दो सौ छियानवे और एक सौ अस्सी, और एक सौ अस्सी के बाद जो माइनस होगा सीधे एक सौ पचपन, यानी ऑप्शन बी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर दो के बाद आता है प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन आपका क्या दिया हुआ है, तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये पाँच, दस, चालीस, अस्सी, तीन सौ बीस, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर पच्चीस, साठ। आप यहाँ देख सकते हैं कम अंक से यानी बड़े अंक की ओर जा रहा है, यानी छोटे अंकों से बड़े अंकों की ओर जा रहा है। और आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, ए बी सी डी, इसमें से एक आपका राइट आंसर है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको भी उसी तरह अंतर देख के इसको सॉल्व करना है। पाँच और दस के बीच में कितने का अंतर है, तो पाँच का अंतर है। ओके दोस्तों, दस और चालीस के बीच में कितने का अंतर है, तो तीस का अंतर है। तो ये कैसे आ रहा है, तो इसको देखना है आपको। ओके दोस्तों, यहाँ कुछ ऐसा नहीं हो रहा है, तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, पाँच में मल्टीप्लाई टू करेंगे, यानी पाँच गुने दो करेंगे तो क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। फिर दस में कितना मल्टीप्लाई करेंगे, तो दस गुने चार करेंगे तो दस चौके चालीस हो जाएगा। फिर चालीस में कितना मल्टीप्लाई करेंगे, तो चालीस मल्टीप्लाई टू करेंगे तो अस्सी हो जाएगा। ओके दोस्तों, फिर अस्सी में कितना मल्टीप्लाई करेंगे, तो अस्सी मल्टीप्लाई फोर, अस्सी यानी आठ चौका बत्तीस यानी तीन सौ साठ हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ दो फिर चार फिर दो फिर चार ऐसे मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी पहले दो सौ दो का गुना किया, फिर चार का गुना किया, फिर दो का गुना किया, फिर चार का गुना किया, तो अगला जो गुना होगा कितने का होगा, दो से होगा। यानी तीन सौ बीस में आपको दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो आएगा वो आपका ये क्वेश्चन मार्क का जो साइन दिख रहा है यहाँ पे इसका आ जाएगा। ओके दोस्तों, तो जीरो में दो का गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ये दो दूनी चार हो जाएगा और तीन दूनी छः, यानी छः सौ चालीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो आप यहाँ समझ सकते हैं, तो छः सौ चालीस ऑप्शन नंबर ए में दिया है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, छः सौ चालीस। आप इसमें क्या करेंगे, पहले यहाँ देखेंगे मल्टीप्लाई टू किया है तो पाँच दूनी दस हो गया, फिर मल्टीप्लाई दस में चार का गुना किया तो चालीस हो गया। ओके दोस्तों, फिर चालीस के बाद चालीस में मल्टीप्लाई टू किया तो चालीस दूनी अस्सी आ गया, फिर अस्सी में मल्टीप्लाई चार किया तो आपका तीन सौ बीस आ गया। ओके, ये फिर तीन सौ बीस यानी मल्टीप्लाई चार के बाद अब फिर मल्टीप्लाई टू का करेंगे तो तीन सौ बीस मल्टीप्लाई टू करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन सौ बीस गुने दो यानी छः सौ चालीस। ये जो क्वेश्चन मार्क का साइन दिख रहा है यहाँ पे क्या हो जाएगा, छः सौ चालीस, यानी करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, option number A is a right answer हो जाएगा। आप सबको समझ में आ गया होगा कैसे इसका सॉल्व कर सकते हैं।
और आप इस वीडियो में नए हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन के बाद आता है क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार क्या दिया हुआ है तो आप देख सकते हैं चौदह, सोलह, बाईस, चौंतीस, चौवन, चौरासी, फिर डैश डैश डैश, फिर क्वेश्चन मार्क, यानी ये घटते क्रम से बढ़ते क्रम की तरफ जा रहे हैं और आपको अगला जो अंक आएगा, अगला जो डिजिट आएगा कौन सा आएगा उसको इसमें आपको बताना है। ओके दोस्तों, आपके ऑप्शन दिया हुआ है एक सौ इक्कीस ऑप्शन नंबर ए, एक सौ अड़तालीस ऑप्शन नंबर बी, एक सौ बारह ऑप्शन नंबर सी और एक सौ छब्बीस ऑप्शन नंबर डी। तो आपको इसमें सॉल्व करना है। तो इसको भी कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, तो चौदह और सोलह के बीच में कितना का अंतर आ रहा है, प्लस दो का अंतर आ रहा है। फिर सोलह और बाईस के बीच में अंतर कितने का आ रहा है, तो सोलह छः बाईस, यानी छः का अंतर आ रहा है। फिर बाईस और चौंतीस के बीच में अंतर कितने का आ रहा है, तो कितने का अंतर आ रहा है, बाईस आठ तीस, तीस और चार चौंतीस, यानी बारह का अंतर आ रहा है। ओके दोस्तों, फिर चौंतीस और चौवन के बीच में अंतर कितने का आ रहा है, तो आप यहाँ देखेंगे चौंतीस और चौवन के बीच में अंतर बीस का आ रहा है। ओके दोस्तों, यहाँ बीस ऐड किया। उसके बाद यहाँ पे चौवन और चौरासी के बीच में कितने का अंतर आ रहा है, तो प्लस तीस का अंतर आ रहा है, यानी चौवन में तीस जोड़ देंगे तो हमारा चौरासी आ जाएगा। ओके दोस्तों, फिर अब इस तरह से नहीं समझ में आ रहा तो अपन क्या करेंगे, यहाँ देखेंगे तो यहाँ दो हो जाएगा, फिर इसमें चार, फिर इसमें अंतर कितना हो जाएगा चार, फिर छः का अंतर हो जाएगा, फिर बारह और कितना जोड़ेंगे तो आठ, फिर आठ दो दस, दस का अंतर हो जाएगा, फिर अगला बारह, यानी दो दो अंक इसमें ऐड करेंगे तो ये वाला भी इससे भी आप निकाल सकते हैं। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, चौरासी यहाँ तक आ गया तीस तक जोड़ने पर। ओके दोस्तों, तो यहाँ तीस में क्या करेंगे, बारह को ऐड कर देंगे, तो तीस में बारह ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा बयालीस। तो बयालीस में चौरासी को जोड़ देंगे, बयालीस में चौरासी को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, चार दो छः और आठ चार बारह, एक सौ छब्बीस आ जाएगा। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे जो खाली स्थान दिख रहा है यहाँ पे एक सौ छब्बीस आ जाएगा, और एक सौ छब्बीस कहाँ पे दिया है, ऑप्शन नंबर सी डी में दिया हुआ यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा एक सौ छब्बीस। नहीं समझ में आया तो एक बार और देख लीजिए, मैं बता देता हूँ आपको अच्छे से शॉर्टकट। ये चौदह और सोलह के बीच के अंतर क्या है, तो दो है, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। फिर सोलह और बाईस के बीच का अंतर कितना है, तो आपका छः है। और फिर चौ बाईस और चौंतीस के बीच का अंतर कितना है, तो बारह है। ओके, फिर बारह चौंतीस और चौवन के बीच का अंतर कितना है, तो आप यहाँ देख सकते हैं कितना अंतर हो जा रहा है, तो बीस अंतर हो जा रहा है। ओके दोस्तों, फिर चौवन और चौरासी के बीच का अंतर तीस हो जा रहा है। यहाँ तक समझ में आ गया। और इसका आगे वाला जो स्थान आएगा उसको हम क्या कर कर सकते हैं, तो अब यहाँ आगे करने के लिए क्या करेंगे, इसमें देखेंगे अंतर कितना हो रहा है, तो दो चार, इसके बीच का अंतर चार हो जाएगा, फिर छः अंतर हो जाएगा, छः दूनी बारह, फिर आप यहाँ देखेंगे छः और बीस कितना हो जा रहा है, आठ हो जाएगा, बारह छः अठारह, अठारह बारह और आठ बीस, बीस बीस और दस तीस, और तीस में कितना जोड़ेंगे तो बारह जोड़ देंगे, तो बारह अगला अंक कितना जोड़ेंगे तो बयालीस हो जाएगा। अब बयालीस जोड़ के अब बयालीस और चौ चौरासी को ऐड कर देंगे तो हमारा हो जाएगा एक सौ छब्बीस। ओके दोस्तों, तो यहाँ से आपका इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ छब्बीस जो राइट आंसर हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा दोस्तों। अब प्रश्न नंबर चार के बाद आता है प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच आपके सामने रॉ और कॉलम का आंसर, क्वेश्चन और आंसर आया है। तो इसमें आप देखेंगे पाँच दिया है, बारह दिया, क्वेश्चन मार्क, ग्यारह, उन्नीस, पच्चीस, छब्बीस, पचपन और सेवेंटी नाइन। ओके दोस्तों, तो आप इसमें देखेंगे क्वेश्चन मार्क जो दिया हुआ है आप इसको कैसे ला सकते हैं, या तो आप ये नीचे से देख सकते हैं या तो ऊपर से देख सकते हैं, दोनों तरफ से। ओके दोस्तों, ये देने के बाद आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है A B C D, option A अठारह, ऑप्शन बी बाईस, ऑप्शन सी छब्बीस और ऑप्शन डी सत्रह। तो या तो आप ये जो दिया हुआ है ग्यारह और छब्बीस को कुछ ऐसा करिए कि पाँच आ जाए, उन्नीस और पचपन को कुछ ऐसा करिए यानी जोड़ घंटा भाग किए कि आपका बारह आ जाए। तो अपन क्या कर सकते हैं, तो ये देखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों का जोड़ने पे आपका सैंतीस आ जा रहा है, पाँच नहीं आ रहा है। ओके दोस्तों, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, और यहाँ पर भी जोड़ेंगे तो कुछ अलग ही आ जा रहा है, तो इसको जोड़ते नहीं हैं, इसको करते हैं हम इन दोनों के बीच का अंतर निकालते हैं। छब्बीस और ग्यारह के बीच का अंतर देखते हैं कितना आ रहा है, तो छब्बीस माइनस ग्यारह, तो छः में से एक गया पाँच, दो में से एक पंद्रह आ रहा है। ठीक है दोस्तों, अगर पंद्रह को हम क्या करते हैं तीन से भाग दे देते हैं, तो पाँच तिहाई पंद्रह, ये पंद्रह आपका आ जा रहा है। फिर पचपन और उन्नीस में माइनस करते हैं, पचपन को उन्नीस में माइनस करते हैं तो कितना आ रहा है, तो पाँच में से पंद्रह में से नौ गया छः और चार में से एक गया तीन, इसको भी तीन से भाग देते हैं तो कितना हो जाएगा, बारह तीन छत्तीस, यानी ये आपका बारह तीन छत्तीस ये हो जा रहा है। फिर सेवेंटी नाइन में पच्चीस को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो सेवेंटी नाइन माइनस पच्चीस तो ये हो जाएगा आपका चार, और सात में से दो गया पाँच, चौवन हो जाएगा। ओके दोस्तों, फिर तीन को तीन से भाग दे देते हैं इसको, तो अठारह तीन चौवन, यानी जो यानी जो आपका क्वेश्चन मार्क का साइन लगा हुआ है यहाँ पे क्या हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। तो यहाँ आप समझ गए होंगे कि इन दोनों का अंतर निकाल के तीन से इसको भाग दे दिया गया है, उसके बाद आपका आंसर आ गया। ओके दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए अठारह हो जाएगा। इन दोनों का अंतर और तीन से भाग दे देना है, तो ये आपका पंद्रह, तीन से भाग देंगे तो पाँच आ जाएगा। फिर इसको अंतर करेंगे तो छत्तीस भागे तीन, तो ये भी बारह आ जाएगा। और फिर इसको अंतर करेंगे चौवन भागे तीन, तो ये हो जाएगा आपका अठारह तीन चौवन, यानी जो क्वेश्चन मार्क का साइन है यहाँ पर क्या हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर आपका अठारह हो जाएगा। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे इसका आंसर कैसे आएगा। प्रश्न नंबर छः, पाँच के बाद आता है प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और वीडियो में आप नया आए हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। और प्रश्न नंबर छः देखते हैं दोस्तों, पंद्रह, सोलह, बीस, सैंतालीस और तीन सौ तीन। ओके दोस्तों, इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे तो इसको भी हम बताते हैं। प्रश्न नंबर छः में देखेंगे सबसे छोटा अंक दे रहा है, फिर बड़ा अंक, फिर बड़ा अंक, फिर बड़ा अंक, फिर डैश डैश डैश, फिर क्वेश्चन मार्क, और ये आपका ऑप्शन दिए हुए हैं। ओके दोस्तों, ए बी सी डी, तो इसमें से एक आपका राइट आंसर है। तो क्या राइट आंसर होगा उसको पहले सॉल्व करेंगे। पंद्रह और सोलह के बीच में अंतर कितना दे रहा है, तो एक का दे रहा है। फिर सोलह और बीस के बीच में अंतर कितना दे रहा है, तो सोलह चार बीस, चार का अंतर है। फिर बीस और सैंतालीस के बीच का अंतर कितना है, तो बीस दूनी चालीस, चालीस और सत्ताईस का अंतर है। ओके दोस्तों, फिर सैंतालीस और तीन सौ तीन के बीच का अंतर कितना है, तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, तीन सौ तीस, सॉरी तीन सौ तीन माइनस सैंतालीस कर देंगे। ओके, तो तेरह में से सात गया छः और नौ में से चार गया पाँच और ये दो, यानी इसके बीच का अंतर क्या हो जाएगा, दो सौ छप्पन। तो यहाँ आप एक चीज़ देखेंगे क्या देखने को मिल रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एक का एक का पावर एक करेंगे तो एक आ जाएगा, फिर दो का पावर दो करेंगे तो दो दूनी चार आ जाएगा, फिर तीन का पावर तीन त्रिका नौ, तीन त्रिका नौ त्रि सत्ताईस हो जाएगा, फिर चार की पावर चार कर देंगे, यानी पावर एक बढ़ते जा रहा है, आप यहाँ देख सकते हैं। ओके, अब चार की पावर चार कर दिए तो दो सौ छप्पन आ गया, क्योंकि चार चौ चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ चौका दो सौ छप्पन। जब चार तक यहाँ आ गया तो अगला जो क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है डैश डैश, तो अगला क्या आ जाएगा, पाँच की पावर पाँच, कितना आ जाएगा, पाँच की पावर पाँच, तो पाँच की पावर पाँच को अपन पाँच बार गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच गुने पाँच गुने पाँच गुने पाँच गुने पाँच, यानी पाँच बार इसको पाँच बार पाँच बार गुना करेंगे तो दो को पाँच का गुना करेंगे तो पच्चीस, फिर दो को पाँच का गुना करेंगे पच्चीस, फिर एक पाँच बच जाएगा, तो पच्चीस गुने पच्चीस और फिर पाँच, यानी पच्चीस गुने पच्चीस कितना हो जाएगा, छः सौ पच्चीस। छः सौ पच्चीस में फिर आप पाँच का गुना करेंगे। ओके दोस्तों, तो छः सौ पच्चीस गुने पाँच, तो ये कितना हो जाएगा आपका, पचास पच्चीस हारसिन दो, पाँच दूनी दस, दो बारह, हारसिन एक, छः पाँच तीस, तीस और एक इकतीस। इकतीस सौ पच्चीस में हम क्या करेंगे, तीन सौ तीन को ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच तीन आठ और दो का दो और तीन एक चार और तीन, यानी चौंतीस सौ अट्ठाईस। ओके दोस्तों, ये कितना हो जाएगा, चौंतीस सौ अट्ठाईस। इसको ऐड कर दिए तो, तो आप देखेंगे चौंतीस सौ अट्ठाईस कहाँ पे दिया हुआ है, तो option A, option B, option C, option D. तो ऑप्शन सी नंबर में आपका चौंतीस सौ अट्ठाईस दिया है, यानी करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी चौंतीस सौ अट्ठाईस। ओके दोस्तों, ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। तो दोस्तों समझ में आ गया होगा इसको कैसे सॉल्व करना था। तो यहाँ पे पावर सबका बढ़ते जा रहा, एक का पावर एक, दो का पावर दो, तीन का पावर तीन, चार का पावर चार, सॉरी चार, और पाँच की पावर पाँच जो आएगा उसको ऐड करके आगे लिख देंगे तो ये आपका आंसर आ जाएगा। ओके दोस्तों, तो प्रश्न नंबर छः के बाद आता है प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात आप यहाँ देखेंगे रॉ और कॉलम का क्वेश्चन दिया हुआ है। ओके दोस्तों, रॉ और कॉलम में आप देखेंगे यहाँ पे ये रॉ और ये कॉलम का जो क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें नौ दिया है, दस दिया है, तेरह दिया है, आठ दिया है, बारह दिया है, पंद्रह दिया है, तैंतालीस दिया है, चौवन दिया और यहाँ क्वेश्चन मार्क दिया है। और ऑप्शन आपके चार दिया है, ऑप्शन ए में पैंसठ दिया है, ऑप्शन बी में उनहत्तर, ऑप्शन सी में आपका अठहत्तर, ऑप्शन डी में उनसठ। तो ये आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कैसे सॉल्व करना है। तो ऊपर से नीचे की तरफ, ऊपर कम कम अंक है, नीचे बड़ा अंक है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर भी बड़ा ही अंक आएगा। ओके, दस, बारह, तेरह, पंद्रह। ओके दोस्तों, तो हम इसको क्या कर सकते हैं, नौ और आठ को गुना करेंगे तो नौ आठ बहत्तर हो जा रहा है, तैंतालीस हमको चाहिए तो कैसे आएगा, तो इसको हम निकालने के लिए क्या करेंगे, देखिए हम यहाँ नौ गुने तीन कर सकते हैं, तो क्या हो जाएगा, नौ त्री सत्ताईस। ओके, और फिर आठ गुने दो कर सकते हैं तो आठ दूनी सोलह। तो इन दोनों को अगर जोड़ते हैं तो सात छः तेरह के तीन हर्षिन एक, दो एक तीन, तीन और एक चार। ये देखिए दोस्तों तैंतालीस आ गया, मतलब इसको अपन ऊपर में तीन का मल्टीप्लाई और नीचे में दो का मल्टीप्लाई करके इसको जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद जो नीचे आ रहा है वही आपका इस तरह तैंतालीस तो आ जा रहा है। अब इस इसको भी देखते हैं, ये दस गुने तीन और बारह गुने दो तो दस तीन तीस और बारह दूनी चौबीस, इसको दोनों को जोड़ते हैं तो देखते हैं कितना आ रहा है। ये चार और तीन दो पाँच यानी चौवन, ये भी सही है, ये भी सही है, दोनों ऐसे ही आ रहा है। तो उसी नियम से इसको भी करेंगे, तेरह गुने तीन और पंद्रह गुने दो तो तेरह तीन उनतालीस और पंद्रह दूनी तीस यानी कितना हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा और ये छः हो छः हो जाएगा यानी उनहत्तर हो जाएगा। दोस्तों ऑप्शन नंबर आप देखेंगे कि उनहत्तर कहाँ दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी में आप देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर बी में आपका उनहत्तर दिया हुआ है यानी आपका B is a correct answer हो जाएगा। इसको कैसे करेंगे तो एक बार और बता देता हूँ आपको। ये ऊपर में मल्टीप्लाई, ऊपर में मल्टीप्लाई थ्री और नीचे वाले में मल्टीप्लाई टू को करके आपको ऐड कर देना है। ओके दोस्तों, तो नौ तीन सत्ताईस और आठ दूनी सोलह, सत्ताईस और सोलह तैंतालीस होता है। फिर दस तीन तीस और बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस और तीस आपका चौवन होता है। ओके दोस्तों, फिर तेरह गुने तीन और पंद्रह गुने दो, तेरह उनतालीस और पंद्रह दूनी तीस, ये हो जाएगा आपका उनहत्तर, तीस और उनतालीस उनहत्तर। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा option number B is a right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, और क्वेश्चन नंबर आठ आपका दिया हुआ है, आप यहाँ देख सकते हैं सात के बाद। क्वेश्चन नंबर आठ ये क्वेश्चन का इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर आठ आपका दिया अट्ठाईस, चौदह चौदह, इक्कीस, बयालीस, एक सौ पाँच और डैश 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 खाली स्थान क्वेश्चन मार्क। ओके दोस्तों, तो इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें भी चार ऑप्शन दिया हुआ है, option A, option B, option C, option D. इसको भी आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो इसको भी आप ऐसे सॉल्व करेंगे कि इन दोनों के बीच का अंतर कितना हो रहा है, अट्ठाईस और चौदह के बीच का अंतर चौदह हो रहा है, फिर चौदह आ रहा है, फिर इक्कीस आ रहा है, बयालीस आ रहा है। तो यहाँ पर हम कुछ समझ में नहीं आ रहा तो अपन क्या कर सकते हैं, इसमें अट्ठाईस में जीरो पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये चौदह आ जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं अट्ठाईस गुने जीरो पॉइंट फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, एक बटे दो भी लिख सकते हैं, एक बटे दो ये कट जाएगा और ये हो जाएगा एक चार, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह गुने एक यानी ये चौदह हो जाएगा। आप यहाँ देख लिए। ओके दोस्तों, तो आप अट्ठाईस में कितना गुना किए, जीरो पॉइंट वन का, फिर चौदह में कितने का गुना करेंगे तो चौदह आ जाएगा, तो चौदह में मल्टीप्लाई वन का करेंगे तो आपका ये चौदह आ जाएगा। ओके दोस्तों, फिर चौदह में कितने का गुना करें कि आपका इक्कीस आ जाए, तो चौदह में वन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका इक्कीस आ जाएगा। यहाँ चौदह वन पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई चौदह पंचे सत्तर और चौदह का चौदह, आप यहाँ जीरो और सात चार ग्यारह और एक दो, यहाँ पॉइंट लगा देंगे तो इक्कीस हो जाएगा। ओके दोस्तों, इस तरह आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए। फिर इक्कीस में कितने का मल्टीप्लाई करना है, इक्कीस में मल्टीप्लाई टू करेंगे तो इक्कीस दूनी बयालीस हो जाएगा। ओके दोस्तों, फिर बयालीस में कितने का मल्टीप्लाई किया तो आपका एक सौ पाँच आ गया। तो बयालीस में हम टू पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे। कितने का मल्टीप्लाई करेंगे, टू पॉइंट फाइव। तो आप यहाँ देख सकते हैं पहले किया है जीरो पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई, फिर किया है वन का मल्टीप्लाई, फिर किया वन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई, फिर किया टू टू का मल्टीप्लाई, फिर टू पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई। ओके दोस्तों, तो टू का टू पॉइंट फाइव का जब मल्टीप्लाई किया तो आपका आ गया एक सौ पाँच। ओके, टू पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई किया कितने में, एक सौ सॉरी बयालीस में, तो आपका हो गया आपका एक सौ पाँच। यहाँ करके दिखा देते हैं हम आपको, बयालीस टू पॉइंट फाइव, पाँच दूनी दस, हारसिन एक, पाँच चौका बीस, बीस और एक इक्कीस, दो दूनी चार, और ये आपका हो जाएगा चार दूनी आठ, ये चार का जीरो का जीरो, ये तो यहाँ इसको मल्टीप्लाई कर दिया है कितना भाई कितना, तो अगला इसका जो आंसर आएगा कितना हो जाएगा, यहाँ जीरो पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई किया, फिर वन का मल्टीप्लाई किया, फिर वन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई किया, फिर टू का मल्टीप्लाई किया इक्कीस दूनी बयालीस के लिए, फिर बयालीस में टू पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई किया तो आपका एक सौ पाँच आ गया। और अगला जो मल्टीप्लाई करना है एक सौ पाँच मल्टीप्लाई थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह, हारसिन एक और दस तीन तीस और एक इकतीस, यानी तीन सौ पंद्रह। दोस्तों इसमें देखेंगे कहाँ पे तीन सौ पंद्रह दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी में आपका तीन सौ पंद्रह दिया हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number C is right answer हो जाएगा। दोस्तों आप समझ गए होंगे कैसे इसको सॉल्व करना था, नहीं समझ में आया तो एक बार और देख लीजिए। इसको आपको इसमें जीरो पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई करना है, फिर चौदह में मल्टीप्लाई वन का करना है, ठीक है, फिर चौदह में दो वन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई करना है, ओके, फिर इक्कीस में मल्टीप्लाई टू करना है, फिर बयालीस में मल्टीप्लाई टू पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई करना है, फिर एक सौ पाँच में आपका ये टू पॉइंट फाइव हो गया, तो अगला क्या आएगा, अगला आएगा थ्री, थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे एक सौ पाँच में, एक सौ पाँच में जब थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा एक सौ तीन सौ पंद्रह आएगा। ओके दोस्तों, तो इस तरह से आप ट्रिकी क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं और क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। बस इस वीडियो में ये मेरे द्वारा बनाए गए थे क्वेश्चन और आंसर, वेरी इंपॉर्टेंट, तो आपको ये वीडियो देख के हेल्पफुल, आपके लिए हेल्पफुल होगा। मेरे द्वारा बनाए गए इस वीडियो में आपके लिए बहुत बड़ा जानकारी मिला होगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो में मेरे द्वारा दिए गए जानकारी आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।